नमस्कार, capital tv देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। सबसे पहले आप सभी को स्वतंत्रता दिवस की ढेरों शुभकामनाएं। और आज की सबसे बड़ी खबर यह है कि पीएम मोदी ने एक और बड़ा रिकॉर्ड अपने नाम कर दिया है। जी हां, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आज पूरा देश अठहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस मना रहा है और ऐसे में पीएम मोदी ने इतिहास रचते हुए लगातार ग्यारहवीं बार लाल किला की प्राचीर से ध्वजारोहण किया। लेकिन हर बार की तरह इस बार भी पीएम मोदी का भाषण जबरदस्त रहा और अपने भाषण का रिकॉर्ड भी पीएम मोदी ने तोड़ दिया है। इस बार पीएम मोदी ने अट्ठानवे मिनट तक अपना सबसे लंबा चौड़ा भाषण दिया है। तो कई रिकॉर्ड आज पीएम मोदी ने अपने नाम कर दिए हैं। लेकिन आज की सबसे बड़ी खबर यह है कि लाल किला की प्राचीर से पीएम मोदी ने यह इशारा कर दिया है कि उनके तीसरे कार्यकाल में यूसीसी लागू होकर रहेगा। यूसीसी का महत्व पीएम मोदी ने बताया है और उन्होंने इशारा कर दिया है कि इस टर्म में वो यूसीसी लागू करके रहेंगे। अब उनके इस बयान को लेकर विपक्षी पार्टियों की तरफ से कई तरह की बयानबाजी हो रही है। हालांकि पीएम मोदी ने महिलाओं पर भी जोर दिया, देश के विकास पर भी जोर दिया, भ्रष्टाचार पर, तुष्टिकरण की राजनीति पर, परिवारवाद पर, हर एक मुद्दे पर, देश की अर्थव्यवस्था को लेकर हर एक तमाम मुद्दे पर पीएम मोदी ने अपनी बात रखी है। लेकिन यूसीसी के ऐलान से विपक्ष क्यों हो गया है परेशान और पीएम मोदी का जब से भाषण आया है तब से एक बार फिर से आखिर क्यों देश की राजनीति गर्म हो गई है, इन तमाम मुद्दों पे बड़ी और ताजा अपडेट आपको देंगे। मेरे साथ न्यूज रूम से जुड़े हुए हैं capital tv के editor in chief doctor Manish Kumar. Sir, P M Modi ने आज इशारा कर दिया कि अब वो यूसीसी लागू करके ही रहेंगे। आज के भाषण की मोदी की सबसे बड़ी और अहम बातें क्या क्या आपको लगी?
देखिए, मुझे लग रहा है कि प्रधानमंत्री मोदी आज बहुत ही एग्रेसिव थे। उनके भाषण में एक डिटर्मिनेशन था। He has a plan कि किस तरीके से दो हज़ार सैंतालीस तक भारत को वो एक विकसित देश बनाना जा चाह रहे हैं और उसके लिए क्या क्या चीज़ें चीज़ों की ज़रूरी है ज़रूरत है, उसका उन्होंने पूरी तरीके से पर्दाफाश किया और बताया। लेकिन जो भाषण आया है, भाषण के बाद कांग्रेस पार्टी को कुछ भा नहीं रहा है, पेट में दर्द हो रहा है, खलबली मची हुई है। अभी अभी खबर आ रही है कि खड़गे साहब कह रहे हैं कि ये प्रधानमंत्री कौन होते हैं कांग्रेस को नसीहत देने वाले। भाई, प्रधानमंत्री नसीहत नहीं दे रहे हैं, प्रधानमंत्री मोदी ने साफ साफ एक चीज के ऊपर इशारा कर दिया कि जो पहले लोग मजाक उड़ाते थे कि भाई आर्टिकल तीन सौ सत्तर कैसे हट सकता है, अगर जिस दिन हट गया आर्टिकल तीन सौ सत्तर उस दिन मालूम चला कि भाई कश्मीर जो है भारत से जो है वो अलग हो जाएगा, वो एक ब्रिज है। क्या हुआ? आर्टिकल तीन सौ सत्तर हटा, ये एक वादा था, पूरा हुआ। राम मंदिर, उस वो हमेशा प्रधानमंत्री और भारतीय जनता पार्टी अपने मैनिफेस्टो में डाल करके रखती थी, लेकिन आज वहां एक मंदिर है।
अब एकमात्र कार्य जो भारतीय जनता पार्टी जब से बनी है वो एक मुद्दा जो है वो यूसीसी का है। प्रधानमंत्री ने बहुत ही एक नई बात कह दी। उन्होंने ये कह दिया कि अब तक जो हमारा जो सिविल कोड है वो क्या है, वो communal सिविल कोड है और हिंदुस्तान को एक सेकुलर सिविल कोड की जरूरत है। धर्म के आधार पे सिविल कोड बनाने का मतलब यह है कि आप धर्म के आधार पे संवैधानिक तौर पे आप अलग अलग धर्मों को अलग अलग नजरों से देख रहे हो। इसका मतलब है कि संविधान हर नागरिक को एक तरीके से नहीं देख रहा। और सबसे मजेदार बात, कैमरामैन भी बड़ा चतुर था जो इस पूरे चीज को कवर कर रहा था, एन मौके पे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की ओर फोकस कर देता है। अब वो क्या कह रहे प्रधानमंत्री? प्रधानमंत्री ये कह रहे हैं कि एक वाइडर कंसल्टेशन की जरूरत है और हमें बार बार सुप्रीम कोर्ट ये कह रहा है कि आप कुछ करो, इस देश में अलग अलग सिविल कोड अलग अलग धर्म और जाति को देख करके नहीं बनाया जा सकता है, ये किसी सेकुलर मुल्क की पहचान नहीं है। और यही बात मुझे लग रहा है कि कांग्रेसियों को वो भा नहीं रहा है, सेकुलर वर्ड चूक गया है।
वो सेकुलर वर्ड चुप गया है। <laughs>
वैसे भी सेकुलर वर्ड का क्या है, आप देखिए कि ये तो जबरदस्ती इंदिरा गांधी ने इमरजेंसी लगा करके विपक्ष को जेल में डाल करके, कोई बा, बाबा भीमराव अंबेडकर के संविधान में सेकुलरिज्म वर्ड, हालांकि तीन तीन बार कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में इसके ऊपर डिबेट हुआ कि भाई इसको डालते हैं, बाबा भीमराव अंबेडकर इसके खिलाफ थे, उन्होंने कहा कि नहीं सेकुलर वर्ड डालना ही नहीं है, ये आप फिर से विभाजन का जो है आप बीज बोने वाले हो। ये इस तरह की बातें उस समय हुई थी। लेकिन इसलिए आर्टिकल चौवालीस प्रधानमंत्री मोदी या सिविल, ये जो यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात करने वाले लोग, वो संविधान को बता रहे हैं। ये Rahul Gandhi ये जो काली पीली डायरी लेकर के घूमता रहता है और कहता है कि भाई ये संविधान है, संविधान की रक्षा करेंगे, तो वो अंदर उसने पढ़ाई नहीं की है। नहीं, अगर उसने पढ़ाई की होती तो आर्टिकल चौवालीस हिंदुस्तान के संविधान का साफ साफ कह रहा है कि हिंदुस्तान को एक यूनिफॉर्म सिविल कोड की जरूरत है। तो ये तो मसला, और प्रधानमंत्री के बारे में बड़ा अच्छा रिकॉर्ड है कि लाल किले के प्राचीर से जो बोल देते हैं उसको वो कर डालते हैं।
जो बोलते हैं वो करके
तो ये एक फैसला, ये एक जो बात आज प्रधानमंत्री ने कही है, ये विपक्ष की राजनीति में।
तो पीएम का ये बयान कितना इंपॉर्टेंट माना जाए सर, क्योंकि पीएम मोदी का हमेशा जो एजेंडा रहता है वो उसको फुल फुलफिल जरूर करते हैं। बीजेपी जो कहती है वो कर, जर, कर, जरूर करती है। यूसीसी हमेशा से एजेंडा में रहा है और आज जिस तरह से उन्होंने कहा कि देश को एक सेकुलर सिविल कोड की जरूरत है, तो ऐसे में क्या माना जाए, तीसरी टर्म की शुरुआत हो गई है, तो इस टर्म में ये जो वादा है जनता से बीजेपी के तमाम नेता अपने मन से करते रहते हैं, इसे पूरा किया जाएगा?
देखिए, प्रधानमंत्री एक बहुत मंझे हुए राजनीतिज्ञ हैं।
जो कितना भी मंझा हुआ, जो एक्सपीरियंस्ड जो तैराक होता है, किसी नए नदी को क्रॉस करने से पहले वो जरा सा पैर डाल करके देखता है कि क्या गहराई है, कितना ये है। आप इस बात को समझिए, ये जो वक्फ बोर्ड अचानक से आया और उसके ऊपर वाइडर कंसल्टेशन हो रहा है, वक्फ बोर्ड के ऊपर वो पानी को नाप रहे हैं कि अगर हम वक्फ बोर्ड की तैयारी में, वक्फ बोर्ड में अगर हम बदलाव करने में सक्षम हो जाते हैं, उसका क्या रिस्पॉन्स होता है with in N D A, outside N D A. आप इस चीज को समझिए कि अगर नीतीश कुमार, नायडू साहब, जो उनके जो अपने एन डी ए के लोग हैं, जो अपने आप को सेकुलर कहलाने में भी उनको बड़ा मजा आता है, वो अगर वक्फ बोर्ड में जो वोटिंग पैटर्न है वो उस तरीके का आता है कि बिल पास हो जाता है, तो इसका मतलब है कि ये रास्ता बन जाएगा यूसीसी के लिए। दूसरी चीज, विरोध किस प्रकार का होता है। विरोध अगर हल्का फुल्का होता है वक्फ बोर्ड का, लोग नहीं निकलते, लोग कहते कि नहीं नहीं ठीक है, या पॉलिटिकली के माने राजनीतिक दृष्टि से, चुनावी दृष्टि से अगर आप ये देखते हैं कि भाई हिंदू जो है वो भारतीय जनता पार्टी के साथ खड़ा हो जाता है कि नहीं प्रधानमंत्री ठीक कर रहे हैं, तो इसका मतलब है कि उससे रास्ता साफ हो जाएगा। What he is going to do, कि वो अभी वो पानी को नाप रहे हैं कि कितना गहरा है, क्या विपक्ष की ताकत क्या है, अगर विरोध होता है वक्फ बोर्ड का वो किस इंटेंसिटी से होता है, कितना किस पैमाने पे होता है। Then
विरोध तो चेहरे से ही नजर आ रहा होगा, क्योंकि जब पीएम मोदी भाषण दे रहे थे तो Rahul Gandhi भी वहां पे मौजूद थे।
देखिए, Rahul Gandhi वहां पे नेता प्रतिपक्ष के रूप में वहां पे थे, लेकिन अभी तक मुझे दिख नहीं रहा है कि उन्होंने भाषण के फौरन बाद, हालांकि वो तो ट्वीट नहीं कर पाते हैं,
जी, देखिए तस्वीरें नजर आ रही है, Rahul Gandhi बैठे हुए हैं खिलाड़ियों के साथ,
देखिए वो खिलाड़ियों के साथ बड़े उदास दिख रहे हैं वो, ये भी बड़ी दिक्कत है उनको खिलाड़ियों के साथ, हाँ, फोन पे अभी भी वहां पे फोन पे।
फोन में ज्यादा बिजी हैं।
लेकिन मुझे लगता है कि एक लीडर की अपनी इनहेरेंट क्वालिटी होनी चाहिए कि प्रधानमंत्री ने भाषण दिया, immediately you should be the first person जो ट्वीट करे। लेकिन है क्या, इसको ना अंग्रेजी लिखने आती है ना हिंदी लिखने आती है।
लेकिन हालांकि मल्लिकार्जुन खड़गे हो, केसी वेणुगोपाल हो, हर कोई का बयान सामने आ रहा है, कह रहे हैं कि पीएम मोदी संविधान की शपथ नहीं ले रहे हैं, देश को बांटने की शपथ ले रहे हैं।
देखिए, संविधान ये लोग लेकर के घूमते हैं, पढ़ते नहीं हैं। इसका एक ही जवाब है, you should read article forty four. ये आर्टिकल चौवालीस प्रधानमंत्री मोदी ने नहीं डाला है संविधान के अंदर, ना आपकी दादी ने इसको हटाया है। वो पहले भी था, जब जवाहरलाल नेहरू और पटेल और जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो तैयार की, उसमें भी आर्टिकल चौवालीस में ये प्रावधान था, आज भी वो प्रावधान है। और उस प्रावधान को कोई प्रधानमंत्री ये कह रहा है कि हम संविधान को लागू करेंगे, ये वाहियात तरह के आप आर्गुमेंट दे रहे हो, ये सिर्फ वोट बैंक के लिए। लेकिन दिक्कत क्या है कि इनको बात कुछ और भी चुभी है, दो तीन चीजें और जरूरी है जानना और समझना। उन्होंने कह दिया कि भाई ऐसा है, चिंता ना करो, जो भ्रष्टाचार के खिलाफ ईडी सी बी आई का काम चल रहा है वो रुकने वाला नहीं और तेजी से चलेगा। वन नंबर टू, वही जातिवाद और परिवारवाद, बहुत बड़ी चीज उन्होंने कह दिया कि भाई जातिवाद वातिवाद से काम नहीं चलेगा। मतलब ये जो Rahul Gandhi जो बैठे हुए हैं वहां पे, वो उनके जाति जनगणना और उस तरह की जो राजनीति ये लोग करना चाह रहे हैं उसको जो है वो तोड़ने का काम किया है। फिर उन्होंने ये भी कहा कि बांग्लादेश में हिंदुस्तान, आप लाल किले के प्राचीर से आप ये कह रहे हो कि बांग्लादेश में जो हिंदू हैं उनकी सुरक्षा ये हमारी जिम्मेदारी है। तो मुझे लग रहा है कि एक बहुत ही aggressive, to the point, focused और एग्रेसिव, और बाकी चीज आपने बताया ही कि इस बार जो है उन्होंने रिकॉर्ड तोड़ा है। जनरली वो अस्सी से बिरासी मिनट के भाषण को वो तैयार करके आते हैं, लेकिन इस बार वो नब्बे प्लस जो है वो उन्होंने अट्ठानवे पर मिनट्स का उन्होंने भाषण दिया है। तो ये तो अपने आप में एक पूरी फिल्म ही बन जाती है आजकल बॉलीवुड में और हॉलीवुड में कि भाई आपके पास आपने एक जिसको कह सकते हैं कि इंद्रधनुष खींचा है।
और ये भी एक सफलता है कि ग्यारहवीं बार वो लाल किले की प्राचीर से तिरंगा फहरा।
अभी ग्यारहवीं बार आप हम लोग रहेंगे, हम लोग ये काउंट करेंगे कि वो बीसवीं बार भी जो है प्रधानमंत्री के रूप में वो भाषण दे रहे होंगे।
जी धन्यवाद सर बातचीत के लिए। तो वाकई में पीएम मोदी ने जो ऐलान किया है वो विपक्ष के लिए बहुत बड़ा झटका है, क्योंकि यूसीसी का जिक्र कर पीएम मोदी ने इशारों इशारों में बड़ी बात कह दी कि देश को अब सिविल कोड की जरूरत है और उन्होंने इस बात पे भी जोर दिया है कि भ्रष्टाचार की जो कार्रवाई है वो नहीं रुकेगी और तुष्टिकरण की बात हो, परिवारवाद की बात हो, देश के विकास की बात हो, हर एक मुद्दे पर पीएम मोदी ने खुल खुलकर विपक्ष पर कड़ा प्रहार किया है। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन रवि के साथ मैं पूजा, capital tv.